गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है area vector. देखिए बेटा, हम ऑलरेडी जानते हैं कि एरिया जो होता है वो तो स्केलर क्वांटिटी होती है, फिर ये area vector क्या चीज़ है। देखिए बेटा, कुछ प्रॉब्लम ऐसी होती है जिनके अंदर ये ज़रूरी हो जाता है कि एरिया को वेक्टर की तरह ट्रीट करें। हम जानते हैं ये ठीक है कि एरिया जो है वो क्या है, स्केलर क्वांटिटी, लेकिन कुछ प्रॉब्लम होती हैं ऐसी जहाँ पर एरिया को ट्रीट करना पड़ता है एज ए vector क्वांटिटी। अब सवाल ये आता है कि किसी कर्व्ड सरफेस के एरिया के, कोई कर्व्ड सरफेस है और उसके एरिया के साथ डायरेक्शन हम कैसे एसोसिएट करें, तो फिर हम क्या करते हैं कि उसके फिर हम छोटे-छोटे इस तरीके से टुकड़े कर लेते हैं, पार्ट्स कर लेते हैं, और हर पार्ट होता है ना वो एक तरीके से प्लेन एरिया होता है, ऐसे प्लेन। देखिए हर पार्ट को अगर देखेंगे तो एक तरीके से प्लेन ही एरिया, हालाँकि पूरी सरफेस कर्व्ड सरफेस है, लेकिन जब हम उसके छोटे-छोटे टुकड़े लेते हैं ना, जिनको छो-, उन छोटे-छोटे टुकड़े को हम क्या बोलते हैं, एरिया एलिमेंट्स। एरिया एलिमेंट्स। तो ये जो एरिया एलिमेंट्स है ना, इनको देखेंगे तो ये प्लेनर होते हैं, यहाँ से यहाँ तक देखेंगे तो ये प्लेनर है। तो बेटा फिर हम देखिए, अगर हम इन एरिया एलिमेंट के नॉर्मल ड्रा करें तो बेटा देखिए इसका नॉर्मल तो ये ऐसे बनेगा, इसका नॉर्मल ये ऐसे बनेगा, इसका नॉर्मल ये ऐसे बनेगा, यानी इनके जो नॉर्मल है ना, जो प्लेन आ रहे हैं, एरिया एलिमेंट जो प्लेन आ रहे हैं, उनका जो आपने नॉर्मल ड्रा किया था ना, वो दरअसल इस प्लेन एरिया का क्या बता रहा है, ओरिएंटेशन। वो दिखा रहा है कि ये इतना, ये ऐसे है, ये इतना इस तरीके से इतना झुका हुआ है, ये इतना झुका हुआ है। तो इसका मतलब सीधी सीधी बात ये आ गई कि जो प्लेनर area vector है उसकी डायरेक्शन क्या होगी। आपको मेरी बात समझ में आ रही है? मैं कह रहा हूं जो छोटा टुकड़ा ले रहे हैं ना, जिसको हम एरिया एलिमेंट कह रहे हैं, अगर उसके नॉर्मल ड्रा करो तो जैसे मैंने इसका ड्रा किया ये आया, इसका ड्रा किया ये आया, इसका ड्रा किया ये आया, और ये क्या, ये नॉर्मल क्या दिखा रहे हैं, ये दिखा रहे हैं उस प्लेनर एरिया का, उस प्लेनर एरिया एलिमेंट का ओरिएंटेशन। और इसका मतलब प्लेनर area vector की जो डायरेक्शन है वो क्या है, प्लेनर area vector की जो डायरेक्शन होगी वो डायरेक्शन जो आपने नॉर्मल ड्रा किया था ना वही दिखा रहा है। यानी नॉर्मल टू एरिया जो होता है वही क्या दिखाता है, डायरेक्शन दिखाता है। तो नॉर्मल टू एरिया यहाँ तो यही है, तो इसका मतलब यहाँ एरिया एलिमेंट जो बनेगा उसकी डायरेक्शन यही दिखा रहा है। लेकिन अब जरा ध्यान से सुने, मैं कह रहा हूं कि नॉर्मल जो है, एरिया के नॉर्मल जो है वो क्या दिखाता है, डायरेक्शन। लेकिन एरिया के नॉर्मल तो ये इधर भी बनेगा इधर भी बनेगा, तो फिर कौन सा ले? देखिए जो आउटवर्ड नॉर्मल होता है, जैसे इसके ये आउटवर्ड नॉर्मल ये है तो ये दिखाएगा। बाई कन्वेंशन हम ये मान के चलते हैं कि जो आउटवर्ड नॉर्मल है एरिया के वो क्या दिखाता है, डायरेक्शन दिखाता है। जैसे कोई एरिया एलिमेंट वेक्टर है डेल्टा एस, ये, ये है एरिया एलिमेंट वेक्टर। तो ये जो एरिया एलिमेंट वेक्टर है डेल्टा एस, किसी कर्व्ड सरफेस के किसी पॉइंट पे, जैसे ये कर्व्ड सरफेस है, इसके इस पॉइंट के ऊपर ये एरिया एलिमेंट है डेल्टा एस। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जो एरिया यहाँ पे जो डेल्टा एस है, ये तो क्या है, ये तो है ए, ये जो ये जो एरिया है ना, इसका एरिया, यानी इस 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 area element vector का क्या है, मैग्नीट्यूड। याद रखिएगा ये क्या है, मैग्नीट्यूड। ये केवल एरिया दिखा रहा है। और साथ चूंकि ये area element vector है तो केवल मैग्नीट्यूड तो नहीं होगा, डायरेक्शन भी होगी। तो डायरेक्शन क्या होगी, इसकी जो नॉर्मल बनता है ना उसकी डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर लेते हैं। तो ये ये है डेल्टा एस जो area element vector है, उसका मतलब ये है कि डेल्टा एस तो वहाँ पे मैग्नीट्यूड है और उसके नॉर्मल डायरेक्शन में जो यूनिट वेक्टर आता है वो डायरेक्शन दिखा रहा है, यानी डेल्टा एस को हम ऐसे लिख सकते हैं, unit vector N delta S. आप समझे, ये डायरेक्शन और ये मैग्नीट्यूड, क्योंकि कोई भी वेक्टर क्वांटिटी होगी तो उसमें दो चीजें होंगी, एक है उसकी डायरेक्शन और एक उसका।